बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं हूं इजाज़ अंसारी और आप देख रहे हैं इजाज़ अंसारी फूड सीक्रेट्स। अल्लाह बरकत दे आपके खानों में, आपके रिज़्क में, आपके ज़ायक़ को। मतलब मेरे आज मैं आपको बताऊंगा घर पे जब आप पिंक टी बनाते हैं तो वो पिंक कलर की क्यों नहीं हो पाती, कौन सी गलत बातें हैं जो आपको समझाई जाती हैं, बताई जाती हैं और होती नहीं हैं, किस तरह से ओरिजिनल ये कलर आप लेके आ सकते हैं और किस तरह से ये वाला कलर आप लेके आ सकते हैं। सभी बातें मैं आज आपको डिटेल के साथ बताऊंगा। ए टू जी वीडियो को एंड तक देखिएगा, इंशाल्लाह बहुत कुछ आपको जानने मिलेगा। साथ साथ इसको सेव कैसे करना है ये भी बताऊंगा। तो ये है हमारे पास Kashmiri chai या पिंक टी, दोनों नाम एक ही चीज़ के हैं। ये आपको मिलेगी पंसारी की शॉप से या हकीम की शॉप से या बड़े जनरल स्टोर पे। और ये इतनी सी जो है ये हंड्रेड की आई है, लास्ट ईयर ये इतनी सिर्फ बीस रुपए की थी। खैर, तो अब आपने क्या करना है, इसको एक दफ़ा ही ला के आप घर पे सेव कर सकते हैं। ये ख़राब नहीं होती, पड़ी पड़ी तीन चार पाँच माह छः माह तक ये इजीली पड़ी रहती है क्योंकि ये खुश्क होती है, ठीक है। और इसके पत्ते कुछ इस तरह से होते हैं, ये लाइट ग्रीन और थोड़ा सा सुरमई सा शेड मारते हैं, ठीक है, इस तरह के। और जब हम इसको पकाते हैं तब ये पत्ते खुल जाते हैं। अब इसका कलर पिंक कैसे आता है, ये मेन टेक्निक है जो आज मैं आपको बताऊंगा। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो यहाँ पे सबसे पहले खूबसूरत सा प्यारा सा पैन लेंगे, जिसको मैंने कल जो मैंने डिश वॉशर बनाया था उससे धोया है, ठीक है। उसकी वीडियो मेरे चैनल पे है, जाके ज़रूर देखिएगा। तीन कप यहाँ पे हमने लेने हैं पानी के और इसको फ्लेम ऑन कर देना है। तीन इलायची इसमें छोटी ऐड कर देंगे। अगली चीज़ इसमें, अच्छा ये मसाले सारे ज़रूरी हैं, इनके बगैर फ्लेवर नहीं आता। एक बादियन का फूल काफ़ी होता है। ये कावे से तकरीबन कह लें कि पंद्रह बीस कप जो है चाय बन जाएगी, ठीक है। तीन लौंग काफ़ी होंगे और साथ इसमें एक छोटा सा दालचीनी का टुकड़ा ऐड कर देंगे। चलें जी, अब आपने इसमें ये पत्ती ऐड करनी है, जिसको Kashmiri chai भी बोलते हैं, जिसको पिंक टी भी बोलते हैं। तो तकरीबन एक से दो चम्मच हम इसमें ऐड करेंगे और फ्लेम हाई कर देंगे। अब इस कावे के अंदर जो है इस पत्ती का भी फ्लेवर होता है, ये जो हमने मसाले ऐड किए हैं इनका भी फ्लेवर होता है। तो ये दोनों चीज़ें ही अहम हैं, ठीक है। दोनों चीज़ें मिल के वो रियल फ्लेवर आता है जो हमें चाहिए होता है। अब ये देखें, ये जो पत्ते हैं ये ऑलमोस्ट खुल गए हैं और जो इकट्ठे हुए होते हैं वो बिल्कुल एक पत्ते नुमा आपको नज़र आ रहे होंगे, ठीक है। लेकिन यहाँ पे आपको जो कलर नज़र आएगा वो ग्रीन होगा, हरा कलर होगा। यहाँ पे इसमें हम थोड़ा सा तकरीबन कह लें कि एक चुटकी के करीब आ, मीठा सोडा ऐड करेंगे, ठीक है। मीठा सोडा क्यों ऐड करेंगे मैं आपको बताता हूँ। टेक्निक ये है कि हमने इन पत्तों को बहुत ज़्यादा कुक करना है, बहुत ज़्यादा पकाना है, तो हमारी आसानी के लिए ताकि पकाई जल्दी हो जाए, सिर्फ इस वजह से थोड़ा सा एक चुटकी मीठा सोडा, खाने का सोडा ऐड करेंगे, ठीक है। ये ज़रूरी नहीं है कि आप इसको ऐड करें ही करें, इसका कलर से कोई ताल्लुक नहीं है। इसका जो कनेक्शन है वो सिर्फ पकाई से है कि पकाई जल्दी हो जाए। अगर आप ये नहीं ऐड करते कोई मसला नहीं, आपने लो फ्लेम के ऊपर इसको पकाना है। अब यहाँ पे नमक ज़रूर ऐड होता है इस रेसिपी में, एक चुटकी नमक। इवन कुछ इलाकों में ये जो कश्मीर के ये चाय बनती है वो चीनी ऐड करते ही नहीं इसके अंदर, ठीक है। तो डिफरेंट इलाकों में डिफरेंट रेसिपी है। अभी तक कोई पिंक कलर नहीं आया, इसको मैं पकने दे रहा हूँ, पकने दे रहा हूँ। हरा कलर है। टेक्निक ये है कि आपने इसको बहुत पकाना है।
अब आपको थोड़ा सा झाग के अंदर पिंक कलर नज़र आना शुरू हो गया होगा, ठीक है। इसके अंदर कोई कलर मैंने ऐड नहीं किया, कुछ भी और ऐड नहीं किया, सिर्फ मैंने पकाई की है इसकी। और इसके अंदर कोई ठंडा पानी, गर्म पानी वो बार बार ऐड करना, कोई ऐसी आपने फिल्म जो है नहीं चलानी कि एक गिलास ठंडा पानी फिर एक गर्म पानी, नहीं नहीं, ऐसे ही पकाते जाना है। ये आपको एक टाइम बाद ऊपर पिंक कलर की झाग नज़र आएगी। इससे हमें पता चल गया कि जो पिंक कलर है वो डिवेल्प होना शुरू हो गया है और ये ऑटोमेटिकली खुद ही पकाई करने से हुआ है बार बार, ठीक है। मैंने फ्लेम को लो टू मीडियम करके इसको अच्छी तरह से पकाया तकरीबन कोई 20 से 25 मिनट। अब ये देखें साइड पे आपको कलर नज़र आना शुरू हो गया था। अब आपने इसको एक जार के अंदर या किसी भी बॉटल के अंदर ठंडा करके इस तरह से स्ट्रेन कर लेना है, पुन लेना है और इसको आपने महफूज कर लेना है। फ्रिज में रख देना है सात दिन तक, इसको कुछ नहीं होता सात दिन तक, ठीक है। उसके बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम यहाँ पे एक खूबसूरत सा पैन लेंगे, इसमें हम करेंगे दूध ऐड। मैंने अभी सिर्फ दो कप चाय बनानी है पिंक टी, तो उस हिसाब से मैंने जो है वो दूध ऐड किया है। दूध जब भी किसी बर्तन से ऐड करें खंगाल ज़रूर ऐड किया करें ताकि थोड़े से थोड़ा दूध जो है वो भी ज़ाया नहीं हो। थोड़ी सी चीनी ऐड करेंगे और जब ये अच्छे से पक जाएगा ना, बॉयल आ जाएंगे दो तीन, तब इसके अंदर हम ये कावा ऐड करेंगे एज रिक्वायरमेंट, ठीक है। जितना हमें टेस्ट चाहिए होगा, जितना कलर चाहिए होगा, बहुत ज़्यादा ऐड नहीं करेंगे, थोड़ा सा और कर लेते हैं, अभी कलर कम है। अब ये जो आपको कलर नज़र आ रहा है ना, ये ओरिजिनल कलर है, इसमें मैंने कुछ भी ऐड नहीं किया। इसको तेज़ भी किया जा सकता है, वो कैसे किया जाता है मैं आपको आगे बताऊंगा, ठीक है। अभी ये ओरिजिनल परफेक्ट पिंक टी का कलर है और रियल आई में यकीन करेंगे ये ज़्यादा पिंक नज़र आ रहा है as compare to camera eye, ठीक है। तो यहाँ पे इसको जब सर्व करते हैं तब इसके अंदर जो है ये ड्राई फ्रूट्स भी ऐड करते हैं। लेकिन अगर आपको ये ज़्यादा अच्छा कलर चाहिए तो कोई शर्म नहीं, आप थोड़ा सा आर्टिफिशियल पिंक फूड कलर इसके अंदर ऐड कर दें, ये एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी हो जाएगा, हालांकि ज़रूरत नहीं है। तो mashallah अल्हम्दुलिल्लाह, देखिए जी मेरे अल्लाह की शान, उसकी रहमतें नेमतें और बरकतें दूसरे बातों मकानों में। तो मेरे प्यारे दोस्तों शानदार पिंक टी रेसिपी तैयार है, Kashmiri chai रेसिपी तैयार है, ईजी पिंक टी रेसिपी तैयार है। इसी तरह यमी टेस्टी रेसिपीज़ के लिए, कोई ईजी रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल के सेक्शन में जाइए। दुआ में याद रखें, वीडियो तक अल्लाह हाफिज़।